कहीं ना कहीं जो है बीजेपी अपने सारे हथकंडों में नाकामयाब हो चुकी है। वो शुरू में इस यात्रा को इग्नोर करना चाहते थे, उनसे जब या, यात्रा इग्नोर नहीं हो पाया, क्योंकि मैंने शुरू में ही कहा कि ये यात्रा अब एक पार्टी की यात्रा नहीं है, एक दल की यात्रा नहीं है, ये यात्रा इस देश की यात्रा बन चुकी है। इस देश के जो लोग न्याय के लिए लड़े थे, जो न्याय के लिए लड़ रहे हैं और जिनको न्याय की दरकार है, ज़रूरत है, ये उनकी यात्रा है।
नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और न्यूज़ क्लिक की टीम के साथ इस समय मैं खड़ी हूँ Haryana के Mewat इलाके में। यहाँ पर घासेड़ा में Rahul Gandhi की एक अहम सभा होनी है। यह सभा इसलिए बहुत अहम है क्योंकि यहीं से महात्मा गांधी ने पार्टीशन के समय अपील की थी तमाम मुसलमानों से कि वह देश छोड़ के ना जाएं। आज यह यात्रा 105वें दिन में जब प्रवेश की है, इसके सामने सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस तरह से कोरोना का आतंक दिखाकर इसे रोकने की कोशिश हो रही है, क्या वो कामयाब हो पाएगी? दो दिन बाद इसे प्रवेश करना है देश की राजधानी दिल्ली में, क्या यह संभव हो पाएगा? और उससे भी बड़ा सवाल कि Rahul Gandhi लगातार अपनी यात्रा में जो अमन की बात कह रहे हैं, जो संदेश दे रहे हैं कि नफरत के बाजार में वो मोहब्बत की दुकान खोलना चाहते हैं, उस दुकान को कितना बड़ा जन समर्थन मिल रहा है, यह शायद भारतीय लोकतंत्र के लिए इस समय सबसे अहम सवाल है।
हम बेंगलोर से जुड़े हैं कि यात्रा के लिए लोगों को जोड़ना, तो हम महाराष्ट्र में उन सबको मोबिलाइज कर रहे थे और बाद में जब योगेंद्र जी से बात हुई और उन्होंने कहा कि नहीं पहले आपको आना है, तो मुझे बेंगलोर जाना पड़ा, नहीं तो महाराष्ट्र में जुड़ते, और तब से अभी तक कंटिन्यूस चल रहे हैं।
संगमनेर बाला साहब थोरात श्रीनगर जा रहे हैं, भारत यात्रा में चले, कन्याकुमारी से चले भारत यात्रा में राहुल भाई के साथ।
मैं दिल्ली से हूँ और हम लोग जो है वो शुरुआत से कन्याकुमारी से हमने Bharat Jodo Yatra शुरू की है। वहाँ पे सात दिन तक हम लगातार चले और उसके बाद फिर आगे अभी हमने राजस्थान से फिर दोबारा से शुरू किया है और आगे भी अभी अगर ज़रूरत पड़ी तो बीच में कहीं हो सकता है मेडिकली फिट ना होने की वजह से कभी दो चार दिन का ब्रेक हो।
कितनी उम्र है आपकी?
आ, उम्र वैसे आप इस पे पूछ रही हैं लेकिन नहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
नहीं नहीं नहीं,
तो फिर फिफ्टी फिफ्टी प्लस है, मीन्स फिफ्टी सेवन प्लस है, तो अभी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, आराम से चल रहे हैं हम लोग और आगे भी यात्रा को पूरी करने का पूरा इरादा है कि हम कश्मीर तक जाएंगे और इसको हाँ बिल्कुल कश्मीर तक जाएंगे।
कश्मीर तक जाएंगे। क्या लगता है क्या हासिल हुआ अभी तक? कन्याकुमारी से आप दिल्ली के बिल्कुल गेट तक पहुंच गई हैं, देश की राजधानी तक, हासिल क्या हुआ यात्रा का?
आ, हासिल मुझे लगता है कि जो एक तरीके का कुहास टाइप का बना हुआ था, उसको हम हम जो है वो अब लग रहा है कि लोग जो हैं वो समझ रहे हैं कि Bharat Jodo Yatra क्यों शुरू हुई और इसकी ज़रूरत भी थी। एक अजीब सा वैक्यूम सब बना हुआ था कि लोग आपस में भी बात करने में कहीं हल्का हल्का लोगों के बीच में डर था। वो उतना खुल के कभी जैसे पहले बात किया करते थे। मुझे ये कहने में भी गुरेज नहीं है कि 2014 से पहले जो माहौल था, उस माहौल में जो है वो फ़र्क आने लगा था।
105 दिन हो गए, पॉलिटिकल अल्टरनेटिव की बात शुरू से हो रही थी और ऐसा बताया जा रहा था कि Modi जी का कोई विकल्प नहीं है, उसमें कोई सफलता इस यात्रा ने हासिल की?
गाया जा सके। देखिए, दो बात बिल्कुल स्पष्ट हो चुका है। एक, Congress को लेकर के जो एक प्रोपेगेंडा था, एक जो झूठ था, और राहुल जी को लेकर के जो एक झूठ था, उस झूठ का पर्दाफाश हो गया है, सच्चाई अब लोगों के सामने है। Congress पार्टी इस देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है। Rahul Gandhi सबसे मुखरता से बीजेपी की गलत नीतियों के खिलाफ बोलने वाले निडर नेता हैं। यह दो बात जो है स्थापित हो चुकी है। दूसरी जो इस यात्रा का एक बहुत बड़ा मैसेज है वो ये है कि बीजेपी जिस तरीके से घबराई है तमाम हथकंडे अपनाने के बाद, पहले इग्नोर किया, जब इग्नोर नहीं कर पाए तो जूते की फीते की बात करने लगे, टी शर्ट की बात करने लगे, जब वो सबसे भी नहीं हुआ है तो अब ये डर का सहारा लेना चाहते हैं। ये आप कह रहे हैं कोविड की बात, मैं सिंपल एक बात कहना चाहता हूँ, कोविड को लेकर के इस देश में सबसे पहले अगर कोई बात किया है तो वो Rahul Gandhi जी हैं।
Rahul Gandhi की।
उन्होंने सतर्कता की बात की, सुरक्षा की बात की, उन्होंने सरकार को क्या करना चाहिए बाकायदा चिट्ठी लिख करके सरकार को बताया। जब सबसे बड़े स्प्रेडर खुद ही इस बीमारी को फैलाने वाला सबसे बड़ा व्यक्ति अगर इस देश में कोई है तो वो खुद स्वयं प्रधानमंत्री हैं। जब वो बड़ी बड़ी रैलियां कर रहे थे, लगातार चुनाव होते रहे इस देश में, तमाम तरह के आयोजन होते रहे, तो कोविड के बहाने देखिए, ये जो हमारी मोहब्बत की लड़ाई है ना, इस मोहब्बत की लड़ाई के को रोकने के ये तमाम हथकंडे अपना चुके हैं।
मध्य प्रदेश की सरकार गिराई गई।
अब ये अलग तरह का डर और बीमारी का सहारा ले रहे हैं। हम लोग एक जिम्मेदार नागरिक हैं, एक जिम्मेदार पार्टी के कार्यकर्ता हैं, जो भी ज़रूरी होगा उसको ज़रूर करेंगे, लेकिन भाजपा के किसी दबाव में नहीं आने वाले हैं।
जब हम चलते हैं यात्रा में और हम थक जाते हैं तो जब लोगों की भीड़ जिसमें जैसे हम अकेले चल रहे हैं तो थकान महसूस होती है। द मोमेंट लोगों की भीड़ आनी शुरू होती है और वो जिस तरह से वेव करके हमें स्माइल करते हैं ना, थकान वहीं ख़त्म हो जाती है। एकदम से आप रिजुनोवेट हो जाते हो, एकदम से आप एकदम रिवाइव से हो जाते हो। तो बहुत सारा प्यार, बहुत सारा अपनापन, बहुत सारा सम्मान मिल रहा है ना, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। सेकेंडली मुझे लगता है कि अब जैसे एक वो जो एक वो भ्रम बना हुआ था ना कि भैया Modi जी के अलावा अब कोई है या नहीं, वो भ्रम हमने तोड़ दिया है और ये बहुत बड़ी चीज़ है। We have given the nation an alternative.
मैं हिसार Haryana का हूँ, Delhi university student, but MP से चल रहा हूँ। एग्ज़ाम्स ख़त्म होते ही यात्रा में जुड़ गया था, वरना स्टार्टिंग से जुड़ता, एग्ज़ाम्स की वजह से लेट जुड़ पाया।
अच्छा, क्या लगता है, क्या आपको अच्छा लगा आप भी खाली टी शर्ट में घूम रहे हैं क्यों?
आ,
Rahul Gandhi के चलते?
वो तो है ही, लेकिन वर्तमान सत्ता की वजह से माहौल इतना गर्म है कि इस ठंडी का असर ही नहीं होता। वर्तमान सत्ता ने नफरत की आग इतनी ज़्यादा लगा रखी है देश के अंदर, क्योंकि महंगाई देखिए आप, इन्फ्लेशन रेट देख लीजिए, चाहे आप अनएम्प्लॉयमेंट रेट देख लीजिए, वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट आती है वो क्या कहती है, पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा बेरोजगारी दर है भारत के अंदर। जो सबसे ज़्यादा गरीब लोगों की संख्या कभी नाइजीरिया में हुआ करती थी वो आज भारत के अंदर है। ऐसी स्थिति अमीर और गरीब के बीच इतनी
सब कुछ होने के बाद तो Modi जी की सरकार आ जाती है ना, कहते हैं कि भाई हिंदू मुसलमान हो जाता है, सरकार आ जाती है। महंगाई से वोट पे फर्क तो पड़ता नहीं है।
क्यों नहीं पड़ता? अगर जनता Modi जी के साथ होती तो ये जन, आपने इस यात्रा के अंदर लोगों का क्राउड देखा होगा, इतना भीड़ होता। जि, जिस प्रकार का मीडिया माहौल दिखा रहा है उस हिसाब से तो हमें सड़कों पे उतरने ही ना देती जनता। जनता तो हमारा फूलों से स्वागत कर रही है।
जो एक अन्ना आंदोलन किया, उसके बाद ये सरकार बनी, हमने कभी सोचा नहीं था। सम टाइम I feel कि हमसे ज़िंदगी की एक बहुत बड़ी भूल हुई थी। आज मैं ऐसा महसूस करती हूँ, कहीं ना कहीं एक गिल्टी कॉन्शियस भी है कि हम ऐसा कर गए और हमें नहीं मालूम था कि ये आएगी और इस तरह से देश के संविधान को, उसकी संस्थाओं को, देश की जो हैं और जिस तरह से योगी का आप कह रही हो
Modi, Rahul Gandhi लगातार आरएसएस की बात करते हैं और कहते हैं कि आरएसएस देश के लिए ख़तरा है, और आज की तारीख में अन्ना आंदोलन के पीछे जो आरएसएस की ताकतें थीं उनके बारे में भी बहुत खुल के बातें आई हैं, चीज़ें आई हैं। जिस समय आप जुड़ी थी उस समय क्या आरएसएस को लेकर आपकी अवधारणा कुछ और थी?
नहीं, देखिए मैं आपको बताऊं, मैं एक सिंपली एडवोकेट थी। हम वहाँ लैंड माफियाओं के खिलाफ काम कर रहे थे यूपी में उस समय, तो हमारे पास कोई एंटी करप्शन लॉ नहीं था जिससे हम लड़ सकें। तो जब ये एक मूवमेंट आया तो एक स्वतः स्फूर्त मुझे लगा कि शायद एक जन लोकपाल कानून मिलेगा और हम भविष्य में बहुत सारी एंटी करप्शन की लड़ाइयाँ लड़ पाएंगे। तो हम तो उसलिए आए थे, मुझे नहीं मालूम था इसके पीछे अन्ना है, आंदोलन है, आरएसएस है, ये तो हमने बाद में देखा। और जब हमने देखा तो हमने उसी क्षण, मैंने अरविंद केजरीवाल को लक्ष्मी नारायण मंदिर में बोला था, मैं ऐसी पहली लड़की थी कि अरविंद केजरीवाल मैं आपके झूठ के साथ नहीं चलूँगी, ये तो आप मुझे छोड़ दोगे या मैं आपको छोड़ दूँगी। और बात वही हुई, जब मैंने उस मीटिंग में उनका स्वरूप देखा तो मैंने उसी क्षण छोड़ दिया।
किसान आंदोलन में भी आपने देखा कि बहुत महिलाएं उभर कर और लीडरशिप उस तरह से आई, आ, पर एक बिखराव सा हो गया। और तब से हमारी काफ़ी साथियों को ये लगता था कि शायद हम लोग रास्ते की लड़ाई ज़रूर लड़ लेंगे, पर ये संसद में जिस तरह से अब एक पूरा पैट्रियार्किक तरीके से पूरी जिस तरह से पितृसत्ताक एक पूरी राजनीति चल रही है और इस राजनीति में महिलाओं का इस्तेमाल उस वक्त किया जाता है, जैसे कि बिल्किस बानो को, बानो के अपराधियों को रिहा किया जाता है और ये संदेश दिया जाता है कि मुसलमान बहनों अगर आप बोलेंगी तो आपका हश्र ये होगा। और जिस तरह से ये पूरा इस पूरी इसमें जब भी झगड़े होते हैं तो महिलाओं को टारगेट किया जाता है। तो ये सब जब देख रही थी मैंने तो लग रहा था कि इस देश में हमारी लड़ाई तो और पीछे चली गई है। हम तो लड़ रहे थे बराबरी के हिस्से के लिए, अब हम लोगों को इस पितृसत्ताक राजनीति में, मनुवादी राजनीति में हम लोगों को तो हमारे अस्तित्व को ही ढूंढना पड़ेगा, बराबरी का लड़ाई तो बहुत ये हो जाएगी। पर जब राहुल निकले और मैंने देखा बहुत सारी महिलाएं चली जाती थी, उसको आ, हक कर लेती थी, खुद होके हक करती थी, रोती थी। तो एक महिला से जब मैं बात कर रही थी कि आप आ, कभी आपको लगा था, महाराष्ट्र की एक बहन है जिसने एक Facebook पे लिखा है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। उसने कहा कि मैंने मेरे पति को हक किया है और जब मैं छोटी थी तो मेरे पिताजी को और भाई को हक किया था। मेरा बेटा जब बारह चौदह साल का था तब मैंने उसको हक किया था, उसके बाद मैंने किसी मर्द को हक नहीं किया और मेरे जहन में भी कभी नहीं था कि मैं किसी को हक कर सकती हूँ गैर मर्द को, जिसको। पर मैं जैसे ही गई और राहुल को देखा, और मैं तो कोई सामान्य महिला थी वो, तो उसने कहा कि मैं जैसे गई तो मैं दौड़ी और मैंने उसको हक किया, तो मुझे लगा ही नहीं मैं किसी मर्द को हक कर रही हूँ, मुझे लगा कि मैं मेरा दुख मेरे अंदर जो है उसको बाहर निकालने वाले के साथ साझा कर रही हूँ। तो शायद ये एक विश्वास देने में राहुल काफ़ी कामयाब रहे।
कम से कम मेरे या हम जैसे जो तमाम आंदोलनों के लोग, नागरिक समाज के लोग हैं, उनके लिए 24 के चुनाव में किसी को प्रधानमंत्री बनाना या किसी को हराना एजेंडा नहीं है। हम इस देश को टूटते हुए देख रहे हैं, उसको जोड़ने की ताकत को इकट्ठा करना पहला काम है और हम जानते हैं यह काम 24 तक पूरा नहीं होगा। हो सकता है 24 में हमको,
मतलब मान के चल रहे हैं कि 24 में Modi बाहर नहीं जाएंगे,
हम मैं कह रहा हूं कि देश को जोड़ने का काम, इस देश के दिल को जो तोड़ा गया है, नफरत जो फैलाई गई है, जहर जो फैलाया गया है, मीडिया सहित तमाम संस्थानों को जड़ जड़ से जो कमजोर किया गया है, वो काम 24 तक पूरा नहीं होगा। उसके लिए लंबा संघर्ष करना पड़ेगा, रचनात्मक काम अलग से करने पड़ेंगे करने पड़ेंगे। Bharat Jodo Yatra उस दिशा में कदम दिखाई देती है।
इन नफरत वालों के पास लाउड स्पीकर है, इनके पास मीडिया है, इनके पास अपनी घृणा को फैलाने का इतना बड़ा औजार है, तंत्र है कि जिससे लगता है कि हर कोई उसके गिरफ्त में है।
तंत्र है।
लेकिन जब कोई मोहब्बत का पैगाम लेके चलता है, और वो Rahul Gandhi का डायलॉग मुझे बहुत अच्छा लगा, वो बहुत सुंदर डायलॉग है।
हम्म, हम्म।
जब कोई मोहब्बत का पैगाम लेके चलता है, मोहब्बत की दुकान खोल के बैठ जाता है, वहां भी लाइन लग जाती है लोगों की। और ये मैंने शुरू से देखा। और एक बात बताऊं आपको, कई इलाकों से, आप जर्नलिस्ट हैं, इसको चेक कीजिएगा, मुझे जब मध्य प्रदेश से हम गुजर रहे थे, मध्य प्रदेश महाराष्ट्र के बॉर्डर पे, वहाँ एक गांव के मुस्लिम लोगों ने बताया कि पिछले तीन चार हफ्ते से, जब तब यात्रा शुरू हुए चार पाँच हफ्ते हुए थे, छः हफ्ते हुए होंगे, तो उन्होंने कहा कि पिछले पाँच छः हफ्ते से हमारे यहाँ टेंशन कम हो गया है।
फिर मैंने महाराष्ट्र के एक सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछा कि मैंने ऐसा सुना कि आपके यहाँ यात्रा गुजर चुकी है, आपने कहा। उन्होंने कहा हाँ, हमारी रिपोर्ट्स है कि कम्युनल टेंशन कम हुआ है। इसको आप चेक कीजिएगा, मैं अभी दावा नहीं कर रहा हूँ, इसको चेक कीजिए। मेरे ख्याल से देश में ये जो इनका नफरत का व्यापार चल रहा था, वो व्यापार थोड़ा कम हुआ है। रातों रात ड्रामेटिक परिवर्तन होगा नहीं, लेकिन वो व्यापार कम हुआ है, ऐसा मुझे महसूस होता है। और ये चीज़, ये जो अकेला महसूस कर रहा था ना व्हाट्सएप ग्रुप में भी, जब वो ड्रोन पे इमेजेस देखता है, हजारों लोग चल रहे हैं, अब तक लाखों लोग चल चुके हैं, उससे लगता है भाई मैं अकेला तो नहीं हूँ।
हम्म,
तो जो लोग वास्तव में इस देश की मेजॉरिटी हैं, जिनको माइनॉरिटी बना दिया गया है, वो अपने आप को डिस्कवर कर रहे हैं कि हाँ मैं अकेला नहीं हूँ।
हम्म, हम्म,
और जहाँ तक Congress पार्टी की बात है, Congress पार्टी के वर्कर में एक पॉजिटिविटी आई है, आगे देखना शुरू हुआ है। Congress पार्टी का सिंपैथाइजर खुद अपनी ही पार्टी में भरोसा करने का कारण ढूंढ रहा है। Congress के वर्कर में, Congress के लीडर्स में एक आत्मविश्वास हुआ है। और जो एक परिवर्तन हुआ है, ये सब Congress के भीतर के परिवर्तन है।
हम्म।
आम जनता में जो एक परिवर्तन मैं देखता हूं, बाकी सब नहीं है शायद अभी, कि Rahul Gandhi की व्यक्तिगत छवि बहुत बदली है। मेरे को इसमें क्या इंटरेस्ट है? अब इससे इंटरेस्ट Congress को होगा कि इससे इनका वोट बढ़ेगा, सीट होगी, ये वो। मेरा इंटरेस्ट ये है कि ये पप्पू नामक जो स्टिकर था, इस स्टिकर के पीछे कितना झूठ छुपाया जा सकता था कि हाँ Modi जी के साथ खून है, लेकिन इधर तो पप्पू है, हम कैसे सोच सकते हैं? जैसे ही ये पप्पू नामक स्टिकर उतरेगा, उसके पीछे से सब भेद खुलेंगे, उसके पीछे से
तो अभी उतरना बाकी है या?
वो बहुत तेजी से क्रैक किया है। मेरा मानना है कम से कम जिस जिस इलाके में खबर पहुंची है, अभी खबर सब तरफ पहुंची नहीं है, अभी भी पढ़े लिखे लोग, समझदार लोग मुझसे मिलते हैं, पूछते हैं एक्चुअली Rahul Gandhi पैदल चल रहा है क्या? अभी भी ये खबर नहीं है लोगों को कि एक्चुअली पैदल चल रहा है। लेकिन जहां जहां खबर पहुंच रही है, वहां वहां कम से कम जो लोग न्यूज़ फॉलो कर रहे हैं उन लोगों में, और, और पप्पू की बात फैलाने वाले भी यही लोग थे, अब वहां एक नाटकीय परिवर्तन हुआ है। बीजेपी के समर्थक भी अब Rahul Gandhi के बारे में बहुत घटिया चीज कहने से पहले, जो मतलब पक्के हैं वो अलग बात है, जो भक्त हैं, पार्टी के प्रचारक हैं वो अलग हैं, लेकिन सामान्य सपोर्टर भी अब कहने से पहले थोड़ा सा हिचकता है।
Bharat Jodo Yatra ने निश्चित तौर पर लोगों के भीतर एक ऊर्जा का, सकारात्मक ऊर्जा का संचार किया है और यह ऊर्जा किस तरह से लोगों को लोकतंत्र में विश्वास करने में और अपने दावेदारी अपने वतन पर ठोकने पे उतार रही है, खड़ा कर रही है, इसे देखना अपने आप में बहुत दिलचस्प है। लेकिन साथ ही साथ एक बहुत अहम सवाल है कि Rahul Gandhi जो लगातार बोल रहे हैं, जिस तरह की एनर्जी लेवल उनके अंदर दिखाई दे रहा है, जिस तरह से वो लोगों को प्रेरित कर रहे हैं साथ आने की, आगे बढ़ने की, क्या यह ज़मीन पर उनके संगठन को खड़ा कर पाएगी? और उससे भी बड़ी बात यह कि जो नफरत की पूरी फैक्ट्री चल रही है इर्द गिर्द, उसका जवाब मुकम्मल पॉलिटिकल सॉल्यूशन ढूँढने में Congress सफल हो पाएगी। शायद ये सवाल हैं जो अब सबसे ज़्यादा मुखर होके सुनाई देंगे। ये ऐसी चुनौती है क्योंकि अब वो Haryana में हैं, दिल्ली पहुंचेंगे और उसके बाद उत्तर प्रदेश से होते हुए सफ़र कश्मीर तक पहुंचेगा। और यह पूरा का पूरा इलाका Congress के लिए बहुत ही नकारात्मक छवि वाला रहा है। इसे कैसे तोड़ेंगे Rahul Gandhi? Bharat Jodo Yatra इस चुनौती से कैसे रूबरू होगी? शायद इसके लिए रणनीति बहुत मजबूत बनाने की ज़रूरत है।